अर्पन लेजेंड्स सिरीज को यू भाग मा आज़ा हमरे शुरता मद्दे एक जना प्रिंस पवडेल जीले अन्रोद गनु भाईको दन्ते कथा को यूटा पात्र वेंडिगो को बारेमा कुरागर्न कई रहका जों नर्दन यूएस स्टेज र साउदन कैनडामा यो अर्बन लेजेंड प्रक्याद छो चली आयको दन्ते कथार को अंचार यूएस को मिनासोटा को उत्तरी जंगलमा ग्रेड लेक रिजन को वरी परे सेंट्रल कैनडा को जंगलमा यूटा अलोवकिक सकती कुमने गरचा जसलाई मानिसरू वेंडिगो बनचन यूशकती या जूई मान्चे अरू जस्तने देखें चा रैसले मान्चे लाई बसमा बनी पारचा इसको संबन्दमा खासमा जंगलना बेटेयेका लास या जंगलमा हरायेका मान छेओ जसको केई खोज खवर पाऊना सकीन तीस जंगा जोड़ी नेगाचा। वेंडिगो को बार्नन नेल्टिव अमेरिकन को संस्कृतिमा पनी पाईने गरेका जा। उन्हेर कॉनोचार वेंडिगो युटा धेरे ठुलू जना अरो हो रू उन्हेर कॉन वार तो जंगलको गुने रुख जस्तो देखें जा। तो तिसको टावकोमा बार सिंगे जुस्तु सिंग हुँँच तिसको चमकीलू आखा हुँच वेंडिगोले आपनो छेद्रमा आउने सबई मानिशलाए खांच जायत्यो मैलावस या बच्चा कईले काई वेंडिगोले मानिशलाए आपनो बसमा पारेगा मरे तुल्ले पनी पार्च पनी पार्च पनी च जो मान्चे मा लोब पाप बड़ी हुँच वेंडिगोले तिस्ते मान्चे को शरीर कपजावर्च वेंडिगो को बसमा परेका वेक्तिको भोग कईले पनी मेटी द ते समय देखी यो अर्बन लेजेन्द को जन्म होंच मानचेरू वन्ते की उन्योर लाई वेंडिगो को आत्माले छोपे खोच र तेसी कारण उन्योरू मानचे को मासु खाई रेकाचन तेरे जशु यो देखी खोच की दन्ते कठाक असर एति गव्यर उन्छ कि तेसले मानिसरुमा युटा मानिसिक स्थितिको असंतुलन ल्यावना शुरू गर्चौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौौ गुजस्ते बन्दै जान्चन पंद्रों सोरों सत्रों रो अठारों सताथ दिको समयमा जब कईयों दिन बरफ बर्षिन त्यों त्यों समयमा नेटिब अमेरिकन अरू कहर भित्रने कोई दून्ते उन्हेरली खाना तंग संग खाना प्पाउद ने थे तब पोकु कारण उन्ह उन्हेर कोमनमा बाकिरएका मान्चे अरल्लै मालेरा खाने विज्जार आओना खालतयों। जसकारों कोईयों मान्चे बिरामीपनी भाये का थी। सोरों सताब्धिमा की ही फ्रेंच अरू नर्दन स्टेट माये का थे उन्हरको देश्षे नेटिब अमेरिकन लाई प्रिस्च्चानी टीमा बदलनु थियो उन्हरको 40 बर्षको नोटमा वेंडिगो साइकोशिसको बर्नन पाइन चाओ उन्हरको यो दावा थे हो कि उन्हरले इस्तो तेरे नेटिब अमेरिकन हरलाई देखे का चान जो मांचे को मासू खाने भय का थे पची तीमानिस हरलाई मारियो 19-18 योटा नेटिब अमेरिकन स्विफ्ट रॉनर ले आपनो परियार लाई मारे रखायो कैंडिडेन पुलिस ले उसले समाथेर केरकार गरदा उसले वन्हों कि उन्हों वेंडिगो को सिकार भय को थे उसले आपनो परियार को हत्या जीसो को मोसम्मा गरे को थे उसको बन्हों थियो कि जीसो मा उसको भोग तेरा इव बडे को थियो रो सक्की दै सक्की रहे को थिये न। तेसे कारन जियूदोर अनक लागी उसले सबय लाई मारे को थियो स्विफ्ट राण लाई तही बर्च फासी मा जुन्डैयो वेंडिगो साइकोसिसको तेरही रेकर्डिके सरूपने चन तर आधुनिक जीवन को सुरुवात संगई यो सब्बई सक्कियो को च अब वेंडिगो कुबारेमा घटेका या सुनेका के घटनारो तरफ लागों यो घटना मैं ले रेडिट बाट लिये कों मेरो नाम जनाथनो र यो घटना अलबत कलो राडो मा घटेको घटना हो जुन नर्वे भाट केही दूरी मा परचा मेरो भुबाले नर्वे मा योटा करलीनु बाए त्यो उहाने धेरी सस्तो भाव मा पाउनु बएको थियो मेरो बुबाले सोस्णू बयको थियो की रिटार्मेंट पची वहां तियो ठाउमा गए र बस्णू नेचा आमी कोईले काई छुट्टी मनाऊना तेहां जाने गरतियो तियो ठाउमको बारेमा बन्न पर्दा सोहर भाट पांच किलिमेटर को दूरीमा पर्तियो र नर्वेको जंगल अरु बन्दा 10 किलिमेटर को अगाडी सजिनो तवरले भन्न पर्दा यो सोस्णूस की सोहर र जंगल को बीज मा थियो और पनी थोरे माने चरू तिहां बस्णे गरते सास्तमी भन्न पर्दा तियो ठाउम तेरे सान्त थियो मैंले मेरो पूरा जीवन मा तियो बन्दा सान्त थाउम अईले सम्म देखे को थी न यो गाटना म र मेरो साथी दी संग 2017 मा घटे को थियो तियो समय मा मुशायद 12 वर्शक को थियो तियो ठाउं को बारेमा भन्न परदा यो माननूस की प्रकृतिको आवाज तपाईले प्रश्टरूप मा सुन्न पाऊन थियो हमरो गरको जोमा योटा कुखुरा फाम थियो तियो धेरे पुरान हो थियो तियो मेरो साथी डी को थियो हमलाई दिन बारी त्यो कुकराकू आवाद सुनाई दिन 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 खासमा फोर उठावने गाड़ी मेन रोड सम्मा आऊँथियो, जुन रोड हामरो गवार वंदा पास मिन जती पर आथियो हामी सबय बेलुका पास बजे हामरो फोर तिया फालना जान्थियो और बोली पल्ट बिहाने तियो गाड़ी लिए सबय फोर लिये रा जान्थियो साधरन तया चो बजे सम्माम मा हामी फोर तियो राखने ठावं मा राखी सकते हो तरह एक दिन मोट ठील आवाएं र छो बजे पची तेरही अधियार होंचे यां मेरो आमाले वनवायो कि मैले फोर फालेरे ने आउनोचा मैले मेरो साथी अर जांग कुरा गरे तरह सबय जनाले आपनो फोर पहिले फ्यालेर आई छेका गा थी लगबग राध भाई सके को थियो ते थिखर तो खर भाईर पनी कोई निश्की दाई ना थियो किने की अधरो ज्याप पह उन्थियो रो केही जंगली जनार पनी एता उती गुंदे मेरो टर्च बनी बिगरे गो थियो तरह मेरो मामुले मलाई जसरी ने त्यो फोर फालनो बनेरा बननो बायो मो खरभाट बाईर निश्की तरह साथ जीबन पर दा अध्यारो कान मैले केही देखी राको थी ना रात को सुमाई मा त्याहा जीशू अली धेरे ने बढ़ जा मो ती तीके उभियर आपनो आखा मिजदे एता उती हेर ने प्रयास कर दे थी तरह एती अध्यारो मैले पहले मसुस्ने गरे के थी ना मलाई धेरे डर लाग दे थियो साचे बनन परदा मलाई तेरे डर लाग रहे को थी हूँ मो अध्यारो में हेरी रहे को थी कि मलाई आमाले पचाडी बाटा समाउनु भय रो मेरो नाम ले बोलाउनु भय मो पचाडी फर करेने रो आमाला मने मो जान्ना फोर्फालना मलाई दर लाग रहे को चा मा टराएको देखे राव माले ठीके चा तिमिनोडारो आपनो काम बोली सकनू भने रा मलाय भन्नूबाय बल्ल मेरो सास आयो मेरो साथी दीगो तियो ठावमा तेरै समपती चा रो तियो ठावमा साथीगो नावमा पनी तियो यूटा मात्रे थियो मेरो इसको गहर पचाडे ने युटा कुकरा भामच, मैले पोईलाई वने को थे, मेर गहर लगभग त्यो फाम संगत चोड़िये को थे, हामी प्राहेज़सो त्यां गई रहन थे एक दिन हामी दुबई जनाका आमा भुवा, करको केई सामालेन गाउंबाटा सोहर जानू भाई को थे, मुहारू फरकेर आउनोमा केई समय लागने वाला थे, तेसे कारण वहाले आमले कहर्माई बस्नक लागी बननू भाई को थे, हामी दिन बहरी गेम खेले रहन, गेम खेल बननू भाई को थे, बनेरा उसलाई बने, उसले मलाई डर छेर्वा बने, उसले मलाई दर शेर्वा बने, उर चबर शर्षती आभुशंगा लिए रपुन निसकियो, हामी दुबई जाना, डी को घरवाटा लगभग 6 बजे बाईरा निसके कातियों, हामी ले यू सोचे का कि साथ बजे बन्दा पहिले हामी कर फर गिंचों, किना कि साथ बजे पचे तेरेने अध्यार उन्तियों, हामी दी कई फाम्मा गयों, मा कराओ दे एता उती उफ्र दे थे, र डी आपनो मोबाईल ले मेरो पिडियो बनाओ दे थे, साथ बन्दा समय बिते को थाई बाई न साथ बजी सक को थियो शाये, दी को फाम्मा सोलार थियो, जसकारन जताताय बत्ती र उजालो थियो, हैमिलाए कुणे डर चाई लागी रहे को थिये न, मैले दिलाए अब खर फर्गिन परचाग भनेर बने, मैले एती बन्नी मात्र थियो, कि बातरन मा था चाये न, योटा अलग्य किसिम को सन्नाटा जायो, सबई सान्त र बातावरन अचानक चीशो भयो, दी को फाम्मा जती कुखरार उचे, ती पनी तिस्से कराउन थाले, मानो तीने अले केई महसूस गरे का होस, या कसाई लाई देखे का होस, हामि पनी कराउन दै कुखरार को पची पची भा बने र बने, अध्यारू भयशक के कुथियो, तीसे कराण उसको मोबाईल को फ्लासलाइट जलायार बाटो हेर दै अगी बढ़न धाले, के कदम अगाडी हिडेक पची, बातावरन पूर्ण रुपमा शान्त भयशक के कुथियो, तोर आमिले कसाई को सासली रहेको आवाज सुनी रहेका दियो, मानो कुने जनावर होस, हमले लागिवो कि साई चुने ठूलो जनावर हामि तिरा आउंब आईचा, हमले यो मसो सुनी वित्तिके, योटा सानो कोठामा छेु जुन दिका भुबाले बनाउनु भयको दियो, हमि जब तेहां भित्र गयों, तेहां भित् सथिवालों सब्सक्राद कुल सब्सक्राद केंने और अकर करते थैंडी 라daughter में विञए अताए श्टार कें सब्सक्राद के टोмовाज शुलगारा नुक्त काथा葉 बंवन रहा करें दोक्त को देशत्या देश्यानने खोश शि Vasan पची हम लाए उन्हें सड़ेको मासुको गंदा आऊना थाले रो कोई जोर जोरले सास निदाई हिंड देए थियो जोस्ते की तेरे भोको अस त्यों गंदा थेरे ने असा है निये थियो हामी जुन कोठा मा थे हूं त्याहे उटा च्याल पने थियो मत जालवाट बाईर हैरने कोशिज कर देते हैं कि बाईर कोच पहले मेरो साथी डिले एरे उसलिए केही देखे न मैले पनी एकचोठी हेरों वन्ने सोचे रो बाईर थे रहे ने जी मैले देखे त्यों कुहरा थियो रो त्यों कांचाई थी कुहरार लाई चपाऊ देतियो रो दोड़ी दे एता उती के खोजे जाई हेर देतियो मेरो मुखबाट आवाजाई निश्की रहे को थिये न मैले इसाराले ने डिलाई आफोतीरा बोलाई हामी दुबई जानाले तिसलाई कांचाई को थियो त्यों कुने जनावर को हाथ लागे रहे को थियो रो उसको सरीर मां हड्डिय को यूटा यूटा भाग देखे रहे को थियो तिसको लगमभाई लगभग 12 फिट को थियो होला ति फेरी अध्यारो जंगल तिर जादा जादाई अचानक तियो रोकियो आम गंटा समा चुपचाप तेही बशी रहें। एही समय में दीत तेही निदायो। रम पुरा रात ते च्याला गाड़ी नहीं बशेगो थी। मेर दिम्याग मा यही चल दे थी। कि कते त्यू अनाउठो जनार फरके रहा नावस। बियान सुर्य नौदाउंजल मत तेही थी। बियान होने वित्तिके मैं दीला उठाय रहा हामी दोराओंदाई बाईर निश्कियो। बाईर निश्कियो। बाईर निश्किदा हामीले जमिनमा त्यू अनुठो जीव को, कुट्टा को, निशान, फाम को औरी परी देख्यो। हामी घरती रहा भागयो। हामीले आपनो परियारलाई यो सबय कुरा वने। तर कसाईले हमरो कुरलाई विश्वासाई गरे नन। रहामले उनयारलाई फाममा लगयों रती खुटार को निशान देखायों। तर उनयारले सोचे कुने जना हर होला। तर उल्टे हमलाई गाली करदै एती राती हमी किना भाईरे मागमाँ शो यो थियो वेंडी गो दिख्येकू पईलो बाटा यो रेडिट बाटा लिएको थियो रो अवो अन्नवेरेको अरको खटना यो पनी रेडिट बाटाने लिएको मेरो नाम सीमोन हो अमेरिकन फोरेस्ट नाजी कै मेरो हज़रववा का योटा फाम हाउस हो त्यों फाम हाउस मा मेर हज़रववाले तेरी जनावर अरू पाली राके काचन जस्ते की गोडा कुकरा गाई बाखरा मेर हज़रववाले जनावर अरू तेरही मन परते हमी समबई हजुबालाई वेटना तेहां जाने गरतियों। मेर उमेर सत्र वर्षको छो। रमसंग मेर यहुटा भाई जो बार वर्षको र दू यहुटा भाईनी एमेलिया र लीना। हामी सबई आइतवार त्यां गयरा तेरही रमाईलो करतियों। हजुबालाई वाईलो करतियों। हामी सबई त्यां गयरा वालाई मददपनी गरतियों। आमरो कारवाट हजुबालाई लगबाग 25 किलमीटर को दूरी मा थीयो। हजुर्वासंग युटा फूल बंदुख थियो जुन महां आपनो पसोहरुको सुराच्याको लागे राखना हुंतियो किना कि जंगल बाट कोईले गाई जंगली जनार अरू फामाउस तर्फ आउने गर थे हामी चारे जनालाई जंगल मा जाने अनुमधे थिये न तियो जंगल फामाउस बाट एक या दुई किलिमेटर को दुरी मा दियो एक दिन फेरी जब हामी हजुर्वासंगा पेट ना गयो वहांको स्वास्ते अली ठीक थिये न वहांको टाउको दुखी रहेको दियो तेसे खारण केही समयक लागी वहां आरामगर्ण हुने चा तेसे कारण अल्ला न गरी सांत पवस्नक लागी वहांले आमलाई भन्नुवर्वा सुते पची मेरो दाई ड्रेकले जंगल तीरा जाउं बनेर बन्यो मैले उसलाई तेहां न दाउं उसले बन्यो हजुर्वा उन्नुवंधा पईले ने आमी फाल कीन्चों मैले जंगल मा धेरे जंगली जनार उंचन बनेर बने ड्रेकले हजुर्वा आको राइफल उटाई रो मती मार लाई के हुना दिनन लह बनेर बने मैले उदाई ना बने तर ड्रेक रो मेरो भिवादै चल्योग ॅमरो पना मनले हजुर्वा कू निंद्रा कुल्यो हजुर्वा लाई निंद्रा बिगार देयो कारण जोक चले च आमाः सबे लाई बहिरा निकाल दीनुवाई हमै बहिरा थें की ट्रेक ऐमेलीया रर लीना उंगरो तो जंगल तीला पो जानार आग जंगल मा एकदम सान्त लो जंगल एकदम गना मलाई तेरही डोर लागी रहेको थियो तेसे कारण मुले सायद अवा हैमलाई येवाट फरकीनो पर्च होला पनेर बने ड्रेकले यहां अवा पची फेरी फेरी आवने मोगा पाउदेन जो जंगल बित्र बनेर बने हैमी सबई जंगल को पित्र गए जंगल को कि पित्र चिरे पची अधे आरगो कारण रामर संग केही देखी रहेको थियेन किनकी ठुला ठुला रुख को कारण चंद्रमाक उजालो पनी भित्र आउन पाई रहेको थियेन हैमी सबई त्याहां भाचे का रुख करू पने थि हैमेरो सबई त्याहां बसेर कुरा करना थाले लीना आफुसंग केही चोकलेट रब बिस्कूट लिये राये के थि हैमी सबई त्याहां भाचे र त्यो बिस्कूट खाना थाले हमलाई जोंगल वित्र आयेको लगबग एक डेड़ घंटा भाई सके को थियो मैले अब तमी फरकीन पर्च होला पनेर बने मैले देखें कि लीना र एमेलिया मैं वन्दा अगाडी निश्की सके गा थिये ड्रेक को चाई अतो पतो कता ही थिये न मा तेहां लगबग पाच मेड जती बसी को थिये तर ड्रेक को कुनई नामोनी सान थिये न मा जंगल तीर फरकेर ड्रेक लाए बोला है तर कुनई उतर आये न अचानक ड्रेक देखा पले र भाग दे मेरो अगाडी बाट गए र वन्यों आज अचा ट्रिट तिम लेने दीनी परचा एक मेड जती आरांवरेश जी मा फेरी ब्रेक को पची पची भाग न थाले मेले चार कदम मात र अगी बढ़ाय को थिये कि अचानक योटा अनुट आवाज आयो सिमन मलाई बचाओ त्यो आवाज ब्रेक को थियो म अच्छाम मा पढ़े कि नकी ब्रेक्त बरकर बरकर मेरो अगाड़ी बात गये को थियो मलाई लागेओ सायद मलाई ब्राम बयो तर त्यो आवाज मले प्रस्ट रूपमा सुने को थि मले त्यो कुरालाई त्यान दिन र अगी बढ़ना थाले मेले चार कदम मात्र बढ़ायको थे कि फिरी तु आवाज गुन जियो सिमान मेरो मददगर मो तुरुन तरोके रो मूर्ती जेए भाई मलाई दोर पने लाग दे थे तरो मो बिना पचाडी फारके रो पागदै अगाडी जा दे थे तोड़ीदा तोड़ीदे बाट चो कि मरेको पसु रो तिनका हड़ देरू मले तेहा देखे मलाई अचम एस काराने लागयो कि जादा खेरी मले चिस्तू केही देखे को थे न तरो मो आफुलाई जसो तसो समाल दाई अगी बर देखे थे अगाडी बड़ी रेको थे केही समय पची मले उटा गोली चलेको आवाज सुने तियो सान्त जंगन गोली को आवाज एसरी बुण जियो मानो कसले बम पड़कायको होस। मलाई इस्तू लागयो कि मो सपनावाट उठेकों। प्र मेर दिमाग लाई होसमाउन लगबग जंगल को बाईर ती राई ना पित्र ती रा जा लाई थे। मलाई था आई वाई ना कि मो इले आपनो दिशा कत्ली खेर बदले रो मा बाईर ना पित्र ती रा भाग ना थाले। बाई सफमाउन लगभी जोड़ जोड़ ले चिताउा ना थाले। करीब तीस सिकेंड पाचि साइर मेरो पाईले मेरो आवाज सुनिय। रो मीरा वाई बोलाउा ना थाले। शीमोन का हो? शीमोन का हो? मैं ले मन यहाँ चुँग बने आ बने आपनो नाम ने राखनो जुनाराज को पचलागे रा मती मलाई भेटने चुग बने रा बने केही समय पच्ची ड्रेकले मलाई देखियो तो मफाग देए उबाय दरफा बाय मगए र आपनो भाईको नजी के हुबे र जोड जोड ले रुना थाले और केही बोलना सकी रहेको थी न ड्रेकली कुने जनावार लाई देखे को कुरा सुनाय जसलाई उसले गोली हाने को थियो यति बंने बित्दिक ड्रेकली मेरों पचाड़ यहटा ठूलो छाया देखे ते ठाय को लंबाई बारा देखे तीरा फ Wait चम्म कतियो तेसक टावको कुने बारा सिंगे को जोश्तो थियो ड्रेकली तेसलाई देखने बित्दिके द्वराय हाले हो और उसले हर बड़ीमा तियो माली ऐहाँ गोली आनयोु गोलीली ड्रेशनलाइ लाग ना ता लागे ना... तर गोलीकविण लाघहाँ एती ठुलो थियो कि त highlights आती जैजमगल बेद रवाज़ी ओ मेंविले त्या त दिख लेखियी ओ तो ड्रेकली मलाई तेसको बारे में प्रस्ट वने को थियो तेसको आखा एकदम है चमकीर है को थियो त्यो बंदुक मा दुई वटा मात्र गोले थियो जसलाई उसले फायर गरी सकी को थियो ड्रेकली मलाई तिहां बाट भागनक लागी वने वर हमी दुबई जाना तेहां बट जो पाहिर फामाउस्ती रा पागना खाले। के भेर दौडे पची हामी ली लीना र एमिली रेला बेटियों। हमी बल्ल बल्ल फामाउस पुग्यों। जहां हजुर भूबा हमलाई कुरी रह का थी। टेहां पुग्दा मेरो बिगरे को हालात देखेर हुआसे Eck syllables के भाईो भाय। हमी सम्गों जिसेग भाय। भूब्रेकली हजुरूबा अलाई सक्पवइ वनिछुरूधियो। हजुरूबा तेरे रिशाग भाय। तरो में जाली गरुवबा है। ड्रेक लिए तो अनुठो जीब को बारे मां हजरु वालाय बने। महाले उसको कुरा सुने रा कताई जानु भायो तो युटा किताब लिए रामरो अगारी राकी दिनु भायो तो किताब को खोल मां ती जीब संग मेल खाने चीतर थियो। तो युटा वेंडी गो थियो। हजरु वाले बननु भायो। कि आमरो भाग गेर आमरो थियो। कि आमी बाचें। रो वाले आमिलाए फरके रपनी तेताई दर न जानु बने रपननु भायो। आजको भाग हजुर हरलाय कस्तो लागयो। कमेंट मा अवस्य कमेंट गरनु होला। रो अधूर हरलाय कुने अर्वन लेजिन को बारे मा सुननु मन चा भने कमेंट अवस्य करनु होला। मा सक्के सम्मा सबयलाय समेटने कोसिज गरने चु। अब अरको भेट अरको भाग मा होने चु। झाल झाल